नमस्कार दोस्तों, आज मैं पुनः आपके समक्ष भक्ति काल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर लेकर उपस्थित हुई हूँ। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, रसखान कवि का वास्तविक नाम क्या था? ऑप्शन है नसीम खान, अली मोहम्मद, अब्दुल, सैयद इब्राहिम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सैयद इब्राहिम। रसखान कवि का वास्तविक नाम सैयद इब्राहिम था। इनकी कुछ प्रमुख कृतियां हैं जिनमें सुजान रसखान, प्रेम वाटिका, दान लीला और अष्टयाम प्रमुख हैं। राग गोविंद के रचयिता का नाम बताइए। ऑप्शन है सूरदास, नंददास, रैदास, मीराबाई। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मीराबाई। मीराबाई ने राग गोविंद की रचना की। इसके अतिरिक्त इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जिनमें नरसी जी का मायरा, राग सोरठा, गीत गोविंद की टीका, मलार राग और रुक्मिणी मंगल प्रसिद्ध हैं। रहीम किसके दरबार के कवि थे? ऑप्शन ए पृथ्वीराज, अकबर, रत्नसेन, भोजराज। इसका सही उत्तर है अकबर। रहीम अकबर के नवरत्नों में से एक थे। इनका पूरा नाम अब्दुल रहीम खानम खाना था। इनके पिता थे बैरम खां, जो अकबर के संरक्षक तथा मुगल सेना के सेनापति थे। जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित भक्त कवियों का सही अनुक्रम है। पहला ऑप्शन है सूर, तुलसीदास, दादू, मीरा। दूसरा ऑप्शन है सूर, तुलसीदास, मीरा, दादू। तीसरा ऑप्शन है तुलसीदास, सूर, दादू, मीरा। चौथा ऑप्शन है तुलसीदास, सूर, मीरा, दादू। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी। सर्वप्रथम सूर का जन्म हुआ था, तत्पश्चात तुलसीदास, मीरा और दादू आते हैं। ये क्रम बिल्कुल सही है। सूर, तुलसी, मीरा और दादू।
तुलसी के वचनों के समान रहीम के वचन भी हिंदी भाषी भूभाग में सर्वसाधारण की मुख पर रहते हैं। यह कथन किसका है? कथन पूछा गया है। ऑप्शन दिए हैं नगेंद्र, नंददुलारी वाजपेयी, रामचंद्र शुक्ल और बच्चन सिंह। बताना है कि यह किसका कथन है। इसका सही उत्तर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा कहा गया एक कथन है। मदनाष्टक की रचयिता का नाम बताइए। इनका नाम क्या है? ऑप्शन है केशवदास, रसखान, रहीम, नरोत्तम दास। मदनाष्टक के रचयिता का नाम है ऑप्शन सी रहीम। रहीम ने मदनाष्टक की रचना की थी। इसके अतिरिक्त रहीम दोहावली, बरवे नायिका भेद, रास पंचाध्यायी और नगर शोभा इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा है ऑप्शन ए खड़ी बोली, अवधी, ब्रज, राजस्थानी। मदनाष्टक रहीम की रचना है और इसकी भाषा है ऑप्शन ए खड़ी बोली। महीम रहीम दास जी ने मदनाष्टक की रचना खड़ी बोली में की है। खेट कौतुकम किसकी रचना है? ऑप्शन ए रहीम, रसखान, कवि गंग, दादू दयाल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रहीम। खेट कौतुकम रहीम की रचना है। इसके अतिरिक्त इनकी रचनाएं हम पढ़ चुके हैं, जैसे नगर शोभा, बरवे नायिका भेद, रहीम दोहावली या सतसई इसको कहते हैं, श्रृंगार सोरठा, मदनाष्टक और रास पंचाध्यायी। अगला प्रश्न है, उत्तर भारत में भक्ति का प्रसार करने का श्रेय किसे प्राप्त है? ऑप्शन है शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, रामानंद, मध्वाचार्य। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रामानंद। उत्तर भारत में रामानंद ने भक्ति आंदोलन का प्रचार किया था। राघवानंद ने उत्तर भारत में राम भक्ति का प्रवर्तन किया, परंतु इसे प्रतिष्ठित और प्रसारित उनके शिष्य रामानंद ने किया था। रामानंद के गुरु थे राघवानंद। रामानंद को आकाश धर्मा गुरु आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने भी कहा है।
और इनके समय में एक पंक्ति अत्यधिक प्रचलित है, कहते हैं कि भक्ति द्राविड़ उपजी लाए रामानंद। कहने का तात्पर्य यह है कि जो भक्ति भावना थी वह द्रविड़ अर्थात दक्षिण में पनपी, किंतु उनको उत्तर भारत में लाने का श्रेय रामानंद को प्राप्त है। तुलसीदास किस दार्शनिक मत के भक्त कवि थे? ऑप्शन ए अद्वैतवाद, ऑप्शन बी शुद्धाद्वैतवाद, ऑप्शन सी द्वैतवाद, ऑप्शन डी विशिष्टाद्वैतवाद। इसका सही उत्तर है विशिष्टाद्वैतवाद। आचार्य जो गोस्वामी तुलसीदास जी थे वह आचार्य रामानुजाचार्य के दार्शनिक मत विशिष्टाद्वैतवाद से प्रभावित थे। भक्ति आंदोलन को ईसाइयत की देन कहने वाले इतिहासकार हैं। ऑप्शन है जॉर्ज ग्रियर्सन, मिश्र बंधु, गार्सा दतासी, राहुल सांकृत्यायन। इसका सही उत्तर है जॉर्ज ग्रियर्सन। जॉर्ज ग्रियर्सन भक्ति आंदोलन को ईसाइयत की देन मानते हैं और इन्होंने ही भक्ति काल को स्वर्ण युग के नाम से संबोधित किया है। हिंदी साहित्य के किस युग को स्वर्ण युग कहा जाता है? ऑप्शन है रीतिकाल को, ऑप्शन बी आदिकाल को, ऑप्शन सी आधुनिक काल को, ऑप्शन डी भक्ति काल को। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी भक्ति काल को। हिंदी साहित्य की भक्ति काल को स्वर्णयुग कहा जाता है। जॉर्ज ग्रियर्सन ने भक्ति काल को स्वर्णयुग कहा था और लोक जागरण काल के नाम से भक्ति काल को रामविलास शर्मा ने पुकारा है। इसके अतिरिक्त हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भक्ति आंदोलन को लोक जागरण की संज्ञा दी है। सोलहवीं सत्रहवीं सदी के युग का भक्ति काल को हिंदी काव्य का स्वर्ण युग मानने वाले प्रथम विद्वान है। भक्ति काल को स्वर्ण युग मानने वाले कौन थे? ऑप्शन ए आचार्य शुक्ल, बी मिश्र बंधु, जॉर्ज ग्रियर्सन, हजारी प्रसाद द्विवेदी। इसका सही उत्तर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। स्वर्ण युग मानने वाले हैं, सॉरी ये गलत हो गया, स्वर्ण युग कहा है जॉर्ज ग्रियर्सन ने। जॉर्ज ग्रियर्सन ने भक्ति काल को सर्वप्रथम स्वर्ण युग के नाम से संबोधित किया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इसको लोक जागरण की संज्ञा दी है। भक्ति आंदोलन को लोक जागरण किसने कहा?
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी हजारी प्रसाद द्विवेदी। लोक जागरण की संज्ञा इनको हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने दी है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने भक्ति आंदोलन को लोक जागरण कहा है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने भक्ति आंदोलन के उदय के संदर्भ में कहा है, लेकिन जोर देकर कहना चाहता हूँ कि अगर इस्लाम नहीं आया होता तो भी इस साहित्य का बाहर आना वैसा ही होता जैसा आज है। अपने पौरुष से हताश जाति के लिए भगवान की शक्ति और करुणा की ओर ध्यान ले जाने के अतिरिक्त दूसरा मार्ग ही क्या था? यह किसका कथन है? ऑप्शन ए रामचंद्र शुक्ल, विद्यानिवास मिश्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी और नामवर सिंह। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए आचार्य रामचंद्र शुक्ल। यह कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। आलवार वैष्णवों की संख्या है नौ, दस, ग्यारह, बारह। आलवार वैष्णवों की संख्या बारह है। इसके अतिरिक्त हम ये पढ़ चुके हैं कि आलवार जो वैष्णव हैं इनका एक ये तमिल जो तमिल जो कवि थे, कवि एवं संत थे ये। इसके अतिरिक्त इन्हों इनका एक काव्य संकलन दिव्य प्रबंधम नाम से उपलब्ध होता है, जिसमें इनके चार हजार पद संकलित हैं। रामानंद की शिष्य परंपरा में आते हैं। रामानंद किसकी शिष्य परंपरा में आते हैं? ऑप्शन है रंगाचार्य, नाथ मुनि, रामानुजाचार्य, पुंडरीकाक्ष। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रामानुजाचार्य। रामानंद रामानुजाचार्य की शिष्य परंपरा में आते हैं। रामानंद को भक्ति आंदोलन का महान संत माना जाता है। उन्होंने राम भक्ति धारा को समाज के निचले तबके तक पहुंचाया था। वे पहले ऐसे आचार्य हुए थे जिन्होंने उत्तर भारत में भक्ति का प्रचार प्रसार किया था। हिंदी का भक्ति काल बाहरी आक्रमण की प्रतिक्रिया है, यह कथन किस विद्वान का है? Option A Grierson, Hazari Prasad Dwivedi, Ramchandra Shukla, उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसका उत्तर है ऑप्शन सी रामचंद्र शुक्ल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी का भक्ति काल बाहरी आक्रमण की प्रतिक्रिया है यह कहा था। इनमें से कौन आलवार महिला संत है? Option A Andal, Andal, Azam Ajka Masi, Sahajobai, Mirabai.
इसमें से जो आंडाल हैं वह दक्षिण की अलवार महिला संत हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। गंग कवि का जन्म स्थान है। Option A Agra, Prayag, Etawah, Gangapur Nagar. गंग कवि का जन्म इटावा में हुआ था। ये अकबर के नवरत्नों में से एक थे और रहीम के मित्र भी थे। इसके अतिरिक्त इनकी एक प्रमुख रचना चंद छंद वर्णन की महिमा उपलब्ध होती है। अगला प्रश्न है, सखी संप्रदाय को कहा जाता है। ऑप्शन ए राधा वल्लभ संप्रदाय, ऑप्शन बी हरिदास संप्रदाय, ऑप्शन सी चिंता चिंत संप्रदाय, ऑप्शन डी अष्टछाप संप्रदाय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी हरिदास संप्रदाय। सखी संप्रदाय को हरिदास संप्रदाय भी कहा जाता है और इसकी जो स्थापना की वह स्वामी हरिदास ने की थी। अष्टछाप की स्थापना वल्लभाचार्य जी के पुत्र विठ्ठलनाथ ने की थी। राधा वल्लभ संप्रदाय की स्थापना हित हरिवंश ने की और चिंता चिंत जो संप्रदाय है वह चैतन्य संप्रदाय से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन हनुमत चरित्र का रचयिता है? Option A Nabhadas, Tulsidas, Agradas, Raimall Pandey. इसका सही उत्तर है रायमल्ल पांडे। रायमल्ल पांडे ने हनुमत चरित्र की रचना की थी। नाभादास ने भक्तमाल और अष्टयाम की। तुलसीदास जी की बारह महत्वपूर्ण रचनाएं उपलब्ध होती हैं। इसके अतिरिक्त अग्रदास ने जो राम भक्ति शाखा के कवि हैं, इन्होंने राम ध्यान मंजरी, ध्यान मंजरी, अष्टयाम और रामाष्टयाम लिखा था। निम्नलिखित में से कौन राधा वल्लभ संप्रदाय का प्रवर्तक है? Option A Vallabhacharya, Hit Harivansh, Govind Swami, Chhi Swami. इसका सही उत्तर है हित हरिवंश, ऑप्शन बी। जो हित हरिवंश हैं, इन्होंने राधा जी को गुरु रूप में स्वीकार किया किया है। बरवे नायिका भेद का रचनाकार कौन है? ऑप्शन है रहीम, रसलीन, बिहारी, देव। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रहीम। रहीम ने बरवे नायिका भेद की रचना की थी। रसली ने की थी अंग दर्पण की, बिहारी ने बिहारी सतसई की। देव की जो देव रीतिकाल से संबंधित हैं, इनकी भी अन्य रचनाएं मैं कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं उपलब्ध होती हैं जो हम आगे चलकर पढ़ेंगे।
अंतिम प्रश्न है, निर्गुण भक्ति के कवि नहीं है। रैदास, कबीरदास, दादूदयाल, श्री रामानुजाचार्य। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, श्री रामानुजाचार्य। श्री रामुना रामानुजाचार्य निर्गुण भक्ति के कवि नहीं बल्कि राम भक्ति के आचार्य हैं। इन्होंने श्री संप्रदाय तथा विशिष्टाद्वैतवाद की स्थापना की। आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, इसे शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।